दिल्ली के नए डियेम, डमी सीम मैं को हूँगा, डमी सीम आतीशी को मुभारक, लेकिन हालात कुछ नहीं बदलने वाले हैं, क्योंकि हम सब को पता है, कि चेहरा आतीशी होंगी, लेकिन परदे के पीछे सारा जो खेल है, और भी इन केज़ दिवा रचने वाले हैं, दिल्ली के लोग कह रहे हैं कि इमांदार मुख्य मंत्री बनेंगी, उनके उपर तो शिक्षा घुटाले का आरूप लगा हुआ है, सीवी की जहां चल रही है, लोका युक्त में केस चल रहा है, भारती जंता बाटी ने वो केस किया हुआ क्लास्रूम घुटाले का, तो शिक्षा का हो, चै कोई मामला हो, चै बस घुटाला हो, तमाम तरह के ऐसे हर मेकमे के अंदर भरष्टाचार है, भरष्टाचार में लिफ्ट वो सरकार है, समय आ गया है कि अब चुकि अब आतिशी मुख्य मंत्री बन गई है, रिकमेंट करें, चुनावाली जल्दी हो जाए, खुद क सारे विभाग दिये गए मनीशी सोदिया के कहने पर, और मनीशी सोदिया के दवाब में ही आतिशी को मुख्य मंत्री बनाया गया है, और मैं फिर कह रहा हूं कि चेहरा बदल गया है, लेकिन आप आदमी पार्टी का करेक्टर जो है, भरष्टाचारी करेक्टर, वो वहीं क दिल्ली की हर सड़क की यही हालत है, शिक्षा का काम आतिशी देख रहे हैं थी, नाइन किलास के नो, एक लाग से ज्यादा बच्चे फेल हो जाते हैं, इलेवन किलास के चवने बच्चे फेल कर दिये जाते हैं, तो उनके पेरिंट्स को जवाब तो देना पड़ेगा न, इनका करेक्टर वही है, ब्रष्टाचार और ब्रष्टाचार का हिसाब, चाया आतिशी हो, चाया अर्विन के जीवाल हो, जा मनिश्यूस हो दिया हो, इन सब को देना पड़ेगा। और भरतवास तो ये कही रहे थे कि जो चीफ मिनिस्टर होगा, ये टेंप्ररी और पपिट चीफ मिनिस्टर होगा, तो इससे आज ये स्पष्ट हो चुका है, कि आमा आदमी पार्टी और अर्विन के जीवाल की सोच, नकसर समर्थन की है, पपिट महिलाओं को ऐस डमी एन को दबाइ